तो वहीं शशि थरूर के भोपाल दौरे पर मंत्री Vishvas Sarang ने तंज कसा है। कहा कि थरूर ने 10 जनपद पर नाक नहीं रगड़ी है। आगे कहा कि इसलिए उनके साथ ऐसा व्यवहार हो रहा है। तो खड़गे पहले ही कह चुके हैं कि अध्यक्ष बलि का बकरा बनेगा। आगे कहा कि बकरी को बलि से पहले उसे सजाया जाता है। तो थरूर को समझाना चाहिए कि ये सब गांधी परिवार की फिक्सिंग है और गांधी परिवार को रिमोट से चलने वाला एक अध्यक्ष चाहिए। तो इसी तरह खड़गे के गले में माला डाली जा रही है और सजाया जा रहा है। तो यहाँ पर साफ तौर पर Vishvas Sarang जो हैं तंज कसते हुए शशि थरूर पर नजर आ रहे हैं।
शशि थरूर जी 10 जनपद पर नाक रगड़ते तो उनको तवज्जो मिलती। शशि थरूर जी राहुल गांधी और सोनिया गांधी की चमचागिरी करते तो उन्हें कांग्रेस में इज्जत मिलती। खड़गे जी ने कह ही दिया कि जो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेगा वो बलि का बकरा बनेगा। और हमने देखा है कि जब बकरे की बलि दी जाती है तो उसको सजाया जाता है, उसको माला पहनाई जाती है और उसके बाद उसको हलाल किया जाता है।
तो शशि थरूर के भोपाल दौरे पर मंत्री Vishvas Sarang ने तंज कसा है। तंज कसते हुए कहा कि थरूर ने 10 जनपद पर नाक नहीं रगड़ी। आगे कहा कि इसलिए उनके साथ ऐसा व्यवहार हो रहा है। तो खड़गे पहले ही कह चुके हैं कि अध्यक्ष बलि का बकरा बनेगा, तो बकरी को बलि से पहले उसे सजाया जाता है। तो देखिए साफ तौर पर यहाँ चिकित्सा शिक्षा मंत्री Vishvas Sarang जो हैं तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। आगे कहते हैं कि थरूर को समझना चाहिए कि ये सब गांधी परिवार की फिक्सिंग है, गांधी परिवार को रिमोट से चलने वाला अध्यक्ष चाहिए। तो इसी तरह खड़गे के गले में माला डाली जा रही है, सजाया जा रहा है। तो साफ तौर पर यहां पर उनके दौरे को लेकर, शशि थरूर के दौरे को लेकर सियासत भी तेज होती जा रही है। तो ये बड़ी खबर है जहां शशि थरूर के भोपाल दौरे पर मंत्री Vishvas Sarang ने जमकर तंज कसा है और तंज कसते हुए कहा कि थरूर ने 10 जनपद पर नाक नहीं रगड़ी। भोपाल से मेरी सहयोगी मितांशी जोशी हमारे साथ जुड़ गई हैं। मितांशी, कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद के उम्मीदवार जो हैं उनका शशि थरूर, उनका भोपाल दौरा है। इसको लेकर काफी सियासत जो है वो गरमाती जा रही है भोपाल में। और अब चिकित्सा शिक्षा मंत्री Vishvas Sarang भी लगातार तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। किस तरह के मायने निकाले जाए उनके तंज से?
देखिए, राष्ट्रीय पद के जो अध्यक्ष के दो दावेदार मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर के दौरे लगे रहे लगातार, और इस बीच जो है खड़गे का एक बयान सामने आया था कि बकरा जब ईद पर बचेगा तभी मुहर्रम में नाचेगा, और इसी बयान पर तंज कसते हुए मंत्री Vishvas Sarang ने कहा है और शशि थरूर ने भी ये कंप्लेंट की थी कि जो है उनको ठीक व्यवहार नहीं किया जा रहा है, जितने भी राज्यों में वो जा रहे हैं वहाँ पर कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं और पीसीसी चीफ है उनसे ठीक व्यवहार नहीं कर रहे हैं। लेकिन वो मध्य प्रदेश में आया, उनके साथ अच्छा व्यवहार हुआ। मंत्री Vishvas Sarang ने इस पर तंज कसा है कि शशि थरूर के साथ ऐसा व्यवहार इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वो बलि का बकरा नहीं है। बलि का बकरा जो है वो खड़गे हैं, इसलिए बलि का जो बकरा है उसको पहले तैयार किया जाता है, उसको सजाया जाता है, फिर उसको बलि का बकरा बनाया जाता है। 10 जनपद पर अगर शशि थरूर नाक रगड़ते तो जाहिर सी बात है उनको भी बलि का बकरा बनाया जाता और उनको भी तैयार किया जाता। लेकिन सीधे तरीके से यहाँ पर उन्होंने ये बात कही है कि वो शशि थरूर को एक समझदार आदमी समझते हैं, लेकिन शशि थरूर क्यों इस पचड़े में पड़े हुए हैं? कांग्रेस पार्टी को एक रिमोट से चलने वाला अध्यक्ष चाहिए, ये साफ तौर पर Vishvas Sarang ने कांग्रेस पर हमला करते हुए बोला है। हालांकि उन्होंने खड़गे पर भी हमला बोला है कि वो बलि के बकरे हैं, उन्हें दौड़ाया जा रहा है, उन्हें सजाया जा रहा है और बलि के लिए उस पहले से तैयार किया जा रहा है। लेकिन शशि थरूर जो कि 10 जनपद पर अगर नाक रगड़ते तो वो राहुल गांधी की चमचागिरी करते हुए जो है अध्यक्ष बन सकते, लेकिन यहाँ पर साफ हो चुका है कि खड़गे ही अध्यक्ष बन रहे हैं। तो ये चीज़ उन्होंने कही है कि Vishvas Sarang ने भी हमला बोलते हुए कहा है कि खड़गे जो हैं वो अध्यक्ष बनेंगे, लेकिन शशि थरूर इन सब के बीच में सिर्फ जो है पिसते हुए नजर आएंगे। और खास बलि के बकरे तो मल्लिकार्जुन खड़गे ही हैं, जिनको तैयार कर कर कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से जो है कुर्बान करने के लिए तैयार है। और जाहिर सी बात है मल्लिकार्जुन खड़गे ही अध्यक्ष बनेंगे, लेकिन शशि थरूर जो है वो नाक नहीं रगड़े, चमचागिरी उन्होंने नहीं की, इसलिए जो है आज वो अध्यक्ष नहीं बन पा रहे हैं।
जी
जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया मितांशी हमें तमाम जानकारी देने के लिए।